उत्तरकाशी के सिलक्यारा सुरंग में 15 दिन से फंसे 41 श्रमिकों को निकालने के लिए बचाव कार्य में तेजी आ गई है। रविवार को सुरंग के ऊपर से भी खुदाई शुरू कर दी गई। वहीं 800 एमएम के पाइप में फंसे ऑगर मशीन के ब्लेड को काटने का काम भी तेजी से चल रहा है। सुरंग में फंसे मजदूरों के पास रविवार को पहली बार बीएसएनएल की घंटी बजी। बीएसएनएल ने 6 इंच के पाइप से अपनी लाइन पहुंचाने के साथ ही एक लैंडलाइन फोन भी पहुंचा दिया है। इससे मजदूरों को अपने परिजनों से बात करने का अवसर मिला है। बचाव कार्य में जुटे अंतर्राष्ट्रीय सुरंग विशेषज्ञ आर्नोल्ड डिक्स ने कहा कि सुरंग का धंसना असामान्य घटना है, इसकी जांच होनी चाहिए। जो क्षेत्र ढहा वह पहले कभी नहीं ढहा था। नोडल अधिकारी डॉक्टर नीरज खैरवाल ने बताया कि ऑगर मशीन के बचे हुए 13.9 मीटर ब्लेड को काटने का काम रात भर चलेगा। सोमवार से हाथ से खुदाई शुरू करने की योजना है। मौसम विभाग ने उत्तराखंड में सोमवार को बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। बारिश हुई तो बचाव कार्य बाधित हो सकता है। सुरंग के ऊपर से खुदाई का काम 24 मीटर तक हो चुका है। कुल छियासी मीटर की खुदाई करनी है। माना जा रहा है कि यदि कोई बाधा नहीं आई तो दो दिन में श्रमिकों तक पहुंच सकते हैं। पाइप से मशीन के मलबे को निकालने के बाद मैनुअल खुदाई भी शुरू की जाएगी। पाइप के जरिए बनाए जा रहे रास्ते में लगभग 10 मीटर तक ही खुदाई बाकी है, जिसके बाद श्रमिकों तक पहुंचा जा सकता है। बचाव कार्य में मदद के लिए भारतीय सेना की इंजीनियरिंग कोर के एक समूह मद्रास सैपर्स की एक इकाई रविवार को सिलक्यारा पहुंची। इसमें 30 सैन्यकर्मी हैं जो नागरिकों के साथ मिलकर हाथ, हथौड़े और छेनी से सुरंग के अंदर के मलबे को खोदेंगे। फिर पाइप को उसके अंदर बने प्लेटफॉर्म से आगे की ओर धकेलेंगे। वायुसेना भी मदद में जुटी है। वायुसेना ने रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन से कई महत्वपूर्ण उपकरण भेजे हैं। सुरंग में फंसे 41 मजदूरों तक जल्द पहुंचने की आस फिर बंध गई है। रविवार से चार रास्तों से मजदूरों तक पहुंचने का काम शुरू हो गया है। हैदराबाद से आए लेजर कटर व चंडीगढ़ से आए प्लाज्मा कटर से पाइप में फंसे ऑगर मशीन के ब्लेड को काटा जा रहा है। इस रास्ते पर अब मैनुअल ड्रिलिंग होगी। वहीं सुरंग के ऊपर व दूसरे छोर से ड्रिलिंग के लिए और टीमें बुलाई गई हैं। उधर सोमवार को केंद्रीय गृह सचिव अजय कुमार भल्ला सिलक्यारा पहुंच रहे हैं।